Hey guys, welcome back to another video of database system management. और आज की इस वीडियो में हम लोग एक बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जिसको आप लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा। बट उससे पहले मैं चाहता हूं कि आप लोग इस तीन वीडियोस को एक्सेस कर ले, ये प्लेलिस्ट को ही एक्सेस कर ले। नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग इसको काइंडली एक्सेस कर ले। Let's get started. Okay guys, welcome back to lecture number three of database system management. और आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं अबाउट टू टॉपिक्स और उसमें जो है डिफरेंस के बारे में फाइंड आउट करने वाले हैं कि उन दोनों में क्या डिफरेंस है और क्यों हम लोगों को जो है टू टायर और 3 tier architecture को यूज़ करना पड़ता है। तो मैंने आप लोगों को जैसे कि पहले ही बता रखा है, two tier versus three tier architecture के बारे में आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं। दोनों को डिटेल में पढ़ेंगे, क्या है इसके अंदर और कैसे data को एक्सेस करा जाता है दोनों आर्किटेक्चर में, यह आप लोगों को मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो जैसे कि आप लोगों को यहाँ पे पिक्चर दिख रही होगी, पिक्चर देखकर आप लोगों को घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि मैं आप लोगों को आगे सारी चीजें बताने वाला हूँ। Let's get started. Okay guys, सबसे पहला जो टॉपिक है वो है हमारा 2 tier architecture. और यहाँ पर जो है 2 tier architecture में सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि टायर का मतलब होता क्या है। तो टायर मतलब होता है लेवल्स या फिर स्टेजेस। जैसे कि अगर आप लोगों ने आप लोग वीडियोस को देख रहे हो तो वीडियो और आप, इसमें एक ही दो ही स्टेजेस है सिर्फ, एक तो आप हो, एक तो वीडियो है। या फिर जिस भी फाइल को आप लोग एक्सेस कर रहे हो तो वो जो फाइल है और वो आप है, तो मतलब आप क्लाइंट हो और जो फाइल है वो एक्चुअल में एक फाइल है। तो ये दो लेवल आर्किटेक्चर हो गया। बट उसी तरीके से अगर आप लोग फाइल को किसी अदर प्लेटफॉर्म से एक्सेस करने की कोशिश करते हो तो वो अनदर टाइप ऑफ आर्किटेक्चर हो गया। तो आर्किटेक्चर टू आर्किटेक्चर डिपेंड करता है कि आप लोग किसी भी data को कैसे एक्सेस कर रहे हो। तो ये जो है 2 tier architecture है। अब मैं आप लोगों को एग्जांपल देकर भी समझाऊंगा, सारी चीजें डायग्राम के साथ मैं आप लोगों को समझाने वाला हूं इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम लोग जो है क्लाइंट्स ले लेते हैं। अभी क्लाइंट्स का मतलब क्या है? अब 2 tier architecture में जो क्लाइंट्स है उसका मतलब होता है मशीन या फिर इंटरफेस। मतलब जिस भी मशीन से हम लोग database को एक्सेस कर रहे हैं या फिर data को एक्सेस कर रहे हैं उसको हम लोग बोलते हैं क्लाइंट्स। तो यहाँ पर मैंने जो है तीन क्लाइंट्स लिए हैं, client one, client two and client three. आप लोग ऐसे एन नंबर ऑफ क्लाइंट्स, मतलब जितने नंबर ऑफ क्लाइंट्स लेने हैं उतने नंबर ऑफ क्लाइंट्स ले सकते हो और इसको जो है अटैच कर सकते हो। तो बेसिकली यहाँ पर हम लोग एरोज बना लेते हैं और यहाँ पर जो है डायरेक्टली हम लोग database को एक्सेस करने वाले क्लाइंट से ही, मतलब जो मशीन है वो क्लाइंट है, उसी से हम लोग database को एक्सेस करने वाले हैं। अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि एक्चुअल में ये जो क्लाइंट है वो कैसे database को एक्सेस करता है। तो सबसे पहले उसके लिए मुझे एक क्लाइंट लेना पड़ेगा और एक database ऑफकोर्स लेना पड़ेगा। और यहाँ पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि क्लाइंट टू database कैसे कम्युनिकेशन होता है। तो भाई सबसे पहले बात इसमें होती क्या है कि क्लाइंट जो है वो database को एक क्वेरी लिखता है। अब ये जो क्वेरी है वो क्या है? क्वेरी मतलब कुछ ऐसी नंबर ऑफ कोड्स या फिर कुछ ऐसा नंबर ऑफ इंस्ट्रक्शन जो कि मैं database को दे रहा हूँ ताकि मैं database के जो फाइल्स है उसको एक्सेस कर पाऊँ। मतलब क्या है क्वेरी? मतलब किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में हम लोग क्वेरी को लिख सकते हैं। नॉर्मली जो क्वेरी लिखने की प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है वो है एसक्यूएल और माई जावा में भी हम लोग क्वेरी लिख सकते हैं। तो जो भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में क्वेरी हमको लिखनी है वो क्लाइंट जो है वो database को देता है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्लाइंट जो है क्वेरी लिखेगा database को, और यहाँ पर database क्या करेगा, आप देखो database के पास जो क्वेरी आई है वो किसी भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर किसी भी लैंग्वेज में हो सकती है, तो वो उस लैंग्वेज को कन्वर्ट करता है अपने फाइल में जो फॉर्मेट में सेव किया है उसने, मतलब उसी फॉर्मेट में कन्वर्ट करता है उसे, और फिर वो उसको एक आउटपुट प्रदान करता है। तो इस टाइप से जो है कुछ यहाँ पर मैकेनिज्म होता है क्लाइंट टू सर्वर या फिर क्लाइंट टू आप लोग बोल सकते हो database. अब गाइस 2 tier architecture का एक एग्जांपल देख लेते हैं। तो 2 tier architecture का एग्जांपल एक बहुत सिंपल सा है। जैसे कि आपको पता ही है कि हम लोग जो है आज के टाइम में जो बस बुकिंग करते हैं, फिर बस नहीं कि किसी भी चीज़ की अगर आप लोग बुकिंग करते हो तब उसमें होता क्या है, आप लोग अपना स्मार्टफोन निकालते हो, एक एप्लीकेशन रन होती है आप लोग के स्मार्टफोन में, मतलब ऑलरेडी इंस्टॉल्ड होती है, और वहाँ से आप लोग जो है बुक करते हो उस चीज़ को, और वो चीज़ आप लोगों का जो है बुक हो जाती है। वो आप लोग के सामने एक रिसिप्ट भी आ जाती है, फिर मेल कर देते हैं आप लोगों को रिसिप्ट, और वो जो है आप लोगों की बुकिंग कंप्लीट हो जाती है। बट ये जो है 2 tier architecture में नहीं आता। अब 2 tier architecture में क्या आता है, तो पुराने ज़माने में जैसे कि आपको पता है कि बुकिंग करने के लिए हम लोगों को एक्चुअल में वहां पर जाना पड़ता था। जैसे कि अगर बस बुकिंग की बात करें तो बस बुकिंग के लिए आपको जो बस है उसका डेपो के ऊपर जाना पड़ता था, वहां पर एक ऑफिस होता था, वहां पर आप लोगों को फॉर्म दिया जाता था और उस फॉर्म में सारी चीज़ें डिटेल्स आप लोगों को फिलअप करनी पड़ती थी कि कौन सी कौन सी कितनी सीट्स आप लोगों को बुक करनी है, क्या आपका अराइविंग टाइम है वो क्या है, उन सारे डिटेल्स को आप लोगों को जो है भरना होता था उस फॉर्म के अंदर, और फिर आपका जो टिकट है वो बुक किया जाता था उस मशीन के द्वारा। तो यहाँ पर जब आप उस फॉर्म को देते थे तब वो जो बंदा है वो जिस मशीन के ऊपर काम करता था उसको हम लोग क्लाइंट बोलेंगे under our two tier architecture. तो जैसे कि वो मशीन में अपने डिटेल्स को भरता था और फिर आपका जो है स्लॉट बुक किया जाता था। अब ये जो वो बंदा है जिस मशीन में काम करता है तो उसके पास एक एप्लीकेशन होता था। अब ज़रूरी नहीं है उसकी उसको एसक्यूएल और माईएसक्यूएल जैसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज आती हो, तो वो क्या करता था, वो उसके पास एक एप्लीकेशन होता था, उस एप्लीकेशन में उसने जितने भी डिटेल्स भरी है वो सारी एक्चुअल में क्वेरी के लैंग्वेज में database को सेंड की जाती थी, database उसको प्रोसेस करता था और उसको जो है एक्सपेक्टेड आउटपुट देता था और जो भी आपकी टिकट है वो रिजर्व हो जाती थी। तो ऐसा कुछ काम करता है हमारा 2 tier architecture. बट यहाँ पर मैं आप लोगों को एक चीज बताना चाहता हूँ। अब जो क्लाइंट्स है, हम लोग अभी अभी आप लोग किसी भी बस को बुक करना चाहते हो तो वो एक्चुअल में आप लोग वहां पर बस डेपो के ऊपर तो नहीं जाओगे, आप लोग अपने घर से ही जो एप्लीकेशन है वहां से आप लोग ऑर्डर करना चाहोगे। तो आप ही अगर अंदाजा लगाओ थोड़ा सा तो कि क्लाइंट्स जो है वो बहुत वास्ट हो चुके हैं अभी के टाइम में, क्योंकि हर कोई अगर बस की बुकिंग अपने स्मार्टफोन से करेगा तो क्लाइंट्स जो है वो बहुत हो जाएंगे और database को सारी चीज़ें करनी है, उसको प्रोसेसिंग भी करनी है अपने क्वेरी की और उसको आउटपुट भी देना है।
तो ये सारी जो चीज़ें हैं ना वो database को एक बॉटलनेक स्टेट या फिर आप लोग बोल सकते हो बहुत उसके पास लोड आ जाता था। तो इसी की वजह से हमारी जो 2 tier architecture है वो बंद किया गया है और 3 tier architecture को हम लोगों ने सपोर्ट करना स्टार्ट किया या फिर आप लोग बोल सकते हो उसको यूज़ करना स्टार्ट किया। बट अभी भी 2 tier architecture यूज़ होता है किसी किसी फील्ड्स में, बट वास्टली अभी जो जो भी ऑनलाइन ऑर्डरिंग सर्विस है या फिर बुकिंग सिस्टम है उसमें जो है 3 tier architecture यूज़ करा जाता है। Okay guys, 3 tier architecture को तो हम लोगों को देखना ही है, बट उससे पहले हम जो चीज़ हम लोग को देखनी है वो है disadvantage of a 2 tier architecture. मतलब इसकी जो डिसएडवांटेज है वो क्या है ओवर 3 tier architecture, या फिर आप लोग बोल सकते हो कि क्यों हम लोगों ने 3 tier architecture के ऊपर अपना हाथ बढ़ाया। इसका जो रीजन है वो मैं आपको देने वाला हूँ। एक तो रीजन यही हो गया कि मल्टीपल क्लाइंट्स एक्सेस नहीं कर सकते database को, और भी बहुत सारे डिसएडवांटेज है जो कि मैं आप लोगों को आगे बताऊंगा। Okay guys, moving on to the next topic, that is disadvantage of 2 tier architecture. और सबसे पहला जो डिसएडवांटेज है वो है स्केलेबिलिटी का। तो स्केलेबिलिटी में यहाँ पे मैंने लिखा है can not be accessed by multiple clients, मतलब जो मल्टीपल क्लाइंट्स है वो सेम database को एक्सेस नहीं कर सकते। मतलब अभी के टाइम में जो क्लाइंट्स की संख्या है वो बहुत ज़्यादा है और database जो है वो बहुत लोड ले जाएगा, उस चीज़ के कारण जो है 2 tier architecture हम लोग नहीं यूज़ करते आज के टाइम में, जो भी ऑनलाइन बुकिंग जो सिस्टम्स होती है उसमें स्केलेबिलिटी एक बहुत बड़ा रीज़न है उस चीज़ का। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है सिक्योरिटी का। अब मैं आप लोगों को एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर जैसे कि आप लोगों ने जो डायग्राम में देखा था, क्लाइंट जो है वो डायरेक्टली database को एक्सेस कर रहा था। तो जब क्लाइंट डायरेक्टली database को एक्सेस करेगा तो सिक्योरिटी की जो है वो कहीं ना कहीं कमी हो जाती है, क्योंकि क्लाइंट जो है वो कुछ भी गड़बड़ कर सकता है। तो इसके वजह से क्या होता है, 2 tier architecture में एक सिक्योरिटी का जो फैक्टर है वो माइनस हो जाता है और इसके कारण जो 2 tier architecture है वो इतना सिक्योर नहीं है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है परफॉर्मेंस। अब परफॉर्मेंस ऑफ कोर्स लो हो ही जानी है। Low performance due to increase in clients. Clients जैसे जैसे इंक्रीज होते जाएंगे, data उतना प्रोसेस करना पड़ रहा है उसको, database को, तो उससे क्या होगा, लो परफॉर्मेंस होगी। जो database है वो जल्दी से प्रोसेस नहीं होगा या फिर जो एक्सपेक्टेड आउटपुट है वो लेट मिलेगा या फिर टाइम टेकिंग होगा। तो ये जो है परफॉर्मेंस एक बहुत इंपॉर्टेंट डिसएडवांटेज है जो कि 2 tier architecture में है। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है हमारी responding, doesn't respond multiple request at the same time. अब ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ये भी वही टाइप का पॉइंट है जो कि मैंने आप लोग को बताया जैसे स्केलेबिलिटी का। मतलब रिस्पॉन्डिंग जो है ना वो मल्टीपल रिक्वेस्ट जब होती है तब रिस्पॉन्ड नहीं कर पाता अच्छे तरीके से, क्योंकि यार अगर आप लोग database को ऐसा बोल रहे हो कि मेरी भी रिक्वेस्ट जो है वो एक्सेप्ट करो, मेरी भी क्वेरी मैंने दी है उसका आउटपुट है वो मुझे दो, तो अगर आप लोग ऐसे सब सारे लोग ऐसे करेंगे तब उसके पास क्या आ जाएगा, database के पास लोड आ जाएगा, जिसके वजह से वो रिस्पॉन्ड नहीं कर पाएगा। तो रिस्पॉन्डिंग भी है जो है उसकी भी परफॉर्मेंस लो हो जाती है in two tier architecture. Okay guys, two tier architecture में इतनी सारी डिसएडवांटेज के कारण हम लोग अभी बढ़ रहे हैं towards our next architecture, that is three tier architecture. Let's get started. Okay guys, moving on to the next type, that is three tier architecture. अब इसमें भी क्लाइंट्स होंगे तो क्लाइंट्स में हम लोग बना लेते हैं। और एक और चीज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये जो क्लाइंट्स है ना, इसको हम लोग क्लाइंट एप्लीकेशन भी बोलते हैं, क्योंकि 3 tier architecture में क्लाइंट्स के पास एक एप्लीकेशन होती है जिससे वो जो है database को एक्सेस कर सकते हैं। अब बीच में क्या आएगा, तो बीच में एक आएगी हमारी बिजनेस लेयर। अब ये बिजनेस लेयर क्या है मैं आप लोगों को आगे एक्सप्लेन करूंगा। वैसे आप लोग एक चीज यहाँ पर नोट डाउन करना कि बिजनेस लेयर है वो हमारी है एक एप्लीकेशन सर्वर। बेसिकली एक सर्वर होता है जो कि data को प्रोसेस करने में हेल्प करता है। तो मैं आपको आगे बताऊंगा, बस यहाँ पर आप लोगों को लेयर्स को याद रखना है कि ये सबसे पहले हमारी क्लाइंट एप्लीकेशन होती है, बाद में हमारी एप्लीकेशन सर्वर होती है, या फिर आप लोग बिजनेस लेयर भी उसे बोल सकते हो। नेक्स्ट जो लेयर होती है वो ऑफकोर्स हमारा database होने वाला है, और इसको हम लोग बोलेंगे data सोर्स, या फिर आप लोग इसको database भी बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो। तो ये है हमारा 3 tier architecture. अब जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हो client 1, client 2, client 3, ये हमारी फर्स्ट लेयर हो गई, बिजनेस लेयर हमारी सेकंड लेयर हो गई, और database हमारी थर्ड लेयर हो गई। अब इसमें जो data है वो कैसे एक्सेस करा जाएगा। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि 3 tier architecture में क्लाइंट्स जितने ज्यादा होंगे उतने ज्यादा कोई भी यहाँ पे आप लोगों को फर्क नजर नहीं आएगा, या फिर परफॉर्मेंस में जितनी भी डिग्रेडेबिलिटी हो रही थी जो कि 2 tier architecture में हो रही थी वो 3 tier architecture में फिक्स होने वाली है। तो क्लाइंट्स जो है वो क्यों ज्यादा यहाँ पर 3 tier architecture इतना क्लाइंट्स को हैंडल कर पाएगा, ये मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर जैसे कि आप लोग देख सकते हो क्लाइंट जो है वो सबसे पहले क्वेरी को डालेगा, ठीक है। क्वेरी जब आएगी बिजनेस लेयर के पास, अब वो क्वेरी जो है वो किसी भी लैंग्वेज में हो सकती है। तो वो जो क्वेरी है वो क्या होगी, वो क्वेरी ट्रांसफर या फिर प्रोसेस होगी जो भी लैंग्वेज database में समझ में आती है, मतलब उसको प्रोसेसिंग करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, बिजनेस लेयर ही उसको प्रोसेस करके देगा। और जो database है उसके पास सारी चीजें वो एकदम बनी बनाई उसको दिया जाएगा कि इतना इतना data जो है उसको एक्सेस करना है, और database आराम से उस data को रिटर्न आउटपुट देगा। और वो जो आउटपुट देगा वो क्लाइंट के लैंग्वेज में नहीं देगा या फिर क्लाइंट के क्वेरी में नहीं देगा, वो अपने लैंग्वेज में देगा। फिर बिजनेस लेयर फिर से उसको प्रोसेस करके जो क्लाइंट का एक्सपेक्टेड, मतलब क्लाइंट ने जो क्वेरी डाली है जिसके हिसाब से जिस फॉर्मेट में डाला है और जिस फॉर्मेट में क्लाइंट data को चाहता है उस फॉर्मेट में जो है वो ट्रांसफर करके बिजनेस लेयर क्लाइंट को दे देगा। तो इसमें हो क्या रहा है, इस 3 tier architecture में जो प्रोसेसिंग हो रही है वो ऑल ओवर database में नहीं हो रही है बल्कि बिजनेस लेयर में हो रही है। और इसीलिए इसको हम लोग एप्लीकेशन सर्वर भी बोलते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक सर्वर होता है जिसमें प्रोसेसिंग जो है वो data में, मतलब database में नहीं होती, बिजनेस लेयर में होती है। अब इससे होता क्या है, इससे फायदा क्या होगा कि क्लाइंट्स जितने भी जुड़ जाओ, प्रोसेसिंग जो है वो तो बिजनेस लेयर ही करने वाला है, तो database में इसका कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तो ये जो है एक बिगेस्ट एडवांटेज है 3 tier architecture का कि मल्टीपल क्लाइंट्स इसको database को एक्सेस कर सकते हैं, तो जो database है उसको उसके ऊपर लोड भी नहीं आएगा और मल्टीपल क्लाइंट्स जो है वो database को एक्सेस भी कर पाएंगे। तो गाइस यहाँ पर जो सेकंड एडवांटेज है 3 tier architecture में वो ये है कि सिक्योरिटी। अब सिक्योरिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है इन 3 tier architecture. क्यों सिक्योरिटी अच्छी है? क्योंकि क्लाइंट जो है वो डायरेक्टली डेटा सोर्स को एक्सेस नहीं कर रहा, उसके बीच में क्या है, बिजनेस लेयर है, और वो बिजनेस लेयर जो है वो data को, मतलब जो भी क्वेरी है उसको प्रोसेस करके फिर वो डेटा सोर्स को देती है, और डेटा सोर्स भी एक बना बनाया जो data है वो देता है, और फिर बिजनेस लेयर उसको प्रोसेस करके क्लाइंट के पास फिर से सेंड कर देता है जो एक्सपेक्टेड आउटपुट है वो। तो इसमें होता क्या है कि क्लाइंट डायरेक्टली database को एक्सेस नहीं कर सकता, या फिर उसको database का एक एब्स्ट्रैक्ट व्यू मिलेगा, मतलब उसको बस उतना ही data मिलेगा जो कि उसको ज़रूरत है, उसका जो data है वो उसी को एक्सेस किया जाएगा, मतलब उसी के द्वारा एक्सेस किया जाएगा और किसी के द्वारा नहीं, और data लीक होने के चांसेस जो है वो भी कम हो जाते हैं। तो सिक्योरिटी एक बहुत बड़ा एडवांटेज है 3 tier architecture में, और ऑफकोर्स प्रोसेसिंग भी बहुत ज़्यादा होगी, रिस्पॉन्डिंग भी बहुत ज़्यादा होगी, क्योंकि जो प्रोसेसिंग है वो बिजनेस लेयर कर रही है, database नहीं कर रहा है। तो ये था 3 tier architecture और ये था दोनों में फ़र्क। I hope guys you like the video. If you like make sure to press the like button, also subscribe to my channel and bell icon को भी क्लिक कर देना, क्योंकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियोस आप लोगों को इस चैनल के ऊपर मिल जाएंगे।